आपके साथ ऐसा कभी हुआ है कि market continue downtrend में है और हर pullback पे आप buy कर लेते हो और market continue uptrend में है और पूरा दिन आप seller बन के बठे रहे हैं ऐसा मेरे साथ बहुत हो चुका है सायद आपके साथ भी हुआ होगा तो ये होता क्यों है और इसका solution क्या है solution में बात में बता हूँ पहले problem को समझ लेते हैं कल market up रहेगा या कल market down रहेगा ऐसा हम लोग पहले से predict करते हैं लेकिन क्या prediction सही तरीका है train करने का क्योंकि prediction is a part of gambling predict कर रहे हो मतलब आप एक gambling mentality के साथ आ रहे हो आप ये सोच के आ रहे हो कि market कल अप रहेगा कितना भी चाहे market गिरे हर pullback पे आपको green candle में बाई ही नज़र आएगा best solution ये होता है कि हमें सिर्फ zones decide करना चाहिए कि यहां से market bullish होगा यहां से market bearish होगा और इस zone के आसपास market एक range में रहेगा या फिर no trading zone में रहेगा अगर आपके पास भी कोई suggestion है तो comment में ज़रूर रहेगा